Hello, welcome to Ken Studies. CAPF AC 2021 में अब आपके पास टू मंथ्स बचे हुए हैं। मैं ये मान करके चल रहा हूँ कि एग्ज़ाम जो है वो 8thAugust को हो रहा है। ये हम इस डिबेट में देखो, देयर आर कैंडिडेट्स, मैं इस बात को बार-बार फोकस इस वजह से कर रहा हूँ कि there are many candidates who are going in debate, ये कैन पोस्टपोन होगा नहीं होगा, व्हाटसोएवर, कुछ भी हो, मुझे उससे कोई मतलब नहीं होनी चाहिए। मैं समझता हूं कि यदि आप सीरियस कैंडिडेट हैं तो सीरियस कैंडिडेट हैं तो आपके लिए ये मतलब नहीं रखता है कि वो पोस्टपोन होगा या नहीं होगा। आपके लिए जो डेडलाइन दिया हुआ है वो 8thAugust, 8thAugust आपको बहुत पहले ही बता गया है। Yes, I know and you also know कि uncertainty is the new normal of life nowadays. कुछ भी सर्टेन नहीं चल रहा है। हो सकता है कि बीच में थर्ड वेव आ जाए। अभी हम केस देखो कंटिन्यू जो है लंबे समय से केस कम हो रहा है। पीक ऑफ 4 लाख से अब हम 1,20,000 समथिंग में आ गए हैं। अब आई होप कि जो भी है जुलाई में बहुत अच्छी स्थिति हो जाएगी। बहुत अच्छी स्थिति इन द सेंस कि देखो कंटिन्यूअसली जो भी है वैक्सीनेशन हो रहा है, बहुत आ, सारी चीज़ें की जा रही है। अभी देखो हॉस्पिटल में जो लोड, जो ह्यू एंड क्राई था, जो बहुत सारे लोग ए, परेशान थे, किन्हीं के फैमिली मेम्बर्स हैं, किसी के फ्रेंड्स हैं कि जिनको ऑक्सीजन नहीं मिल रहा है, मेडिसिन नहीं मिल रही है। अभी बहुत सारी यस नई डिजीज फिर से आ गई आपके ये, आ, लेकिन म्यूकोरमाइकोसिस, लेकिन आपको ये पॉजिटिविटी पॉइंट ऑफ व्यू से लेके चलना है कि हम नहीं चा-, आ, आ, जानते हैं कि क्या होगा कल, हम नहीं जानते हैं कि क्या टर्न लेगा, लेकिन हमारे लिए पॉजिटिविटी तो यही है कि हम अपना टारगेट को लेकर के चलें। अ, जो लोग, बहुत सारे लोग जो हमसे जुड़े हुए हैं, देखो जो कुछ लोग जुड़े हुए हैं जिनसे हमारी डायरेक्ट कम्युनिकेशन नहीं होती, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनसे डायरेक्ट कम्युनिकेशन होती है, उसमें से भी बहुत लोगों का तबीयत खराब बीच में देखोगे हो गया। इनफैक्ट मैं खुद, अ, बीच में मेरी स्थिति बहुत बुरी थी, बट स्टिल रिकवर कर गया हूँ। और बहुत सारे स्टूडेंट हैं, बहुत सारे एस्पिरेंट्स हैं जो रिकवर कर चुके हैं या बहुत सारे अभी प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं। तो देखो जो भी आप प्रॉब्लम फेस कर रहे हो, आई होप कि जल्दी से आप ठीक हो जाओ और नए सिरे से अपना जो भी बचा हुआ है उस चीज़ को, टास्क को पूरा करो। देखो कोई भी ऑर्गेनाइजेशन ऑल इंडिया लेवल का एग्जाम चलता है तो आपके इंडिविजुअल से कोई मतलब नहीं पड़ता है। हर समय कुछ ना कुछ लोगों को प्रॉब्लम होगा। हाँ, ये इस, ये प्रॉब्लम इस समय है कि वो मास लेवल पे है, बहुत ज़्यादा लोग सफ़र कर रहे हैं, लेकिन सिचुएशन जब कंट्रोल हो रही है तो कोई भी चीज़ को आप पोस्टपोन, कंटिन्यूअस पोस्टपोन नहीं कर सकते हो। यस, कुछ लोग, अ, ये करते हैं कि हमारे स्टेट का पीसीएस कैंसिल हो गया, ये मीन्स पोस्टपोन हो गया, ये ये पीसीएस के आधार पे नहीं चलता है। पीसीएस के बहुत सारे एग्जाम हैं including my home state Bihar, हर बार वो पेंडेमिक हो या ना हो, दो तीन बार बढ़ा देना डेट नॉर्मल बात होती है। लेकिन यूपीएससी ऐसा नहीं करती है। यूपीएससी के पास फिक्स कैलेंडर है और ये कोशिश करती है कि चीज़ें टाइमली स्मूथ हो जाए। जिस डेट को फिक्स किया गया, हर वो डे में किसी न किसी को कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होगा, किसी न किसी की तबीयत खराब होगी, किसी न किसी के फैमिली में इशू होंगे। यस, this will happen, लेकिन एग्जाम जो है वो रुकता नहीं है। आप इस डिबेट में अननेसेसरी ना जाओ। हाँ यस, जिनको डिबेट ही करना है वो फ्री है, मैं किसी को क्रिटिसाइज नहीं करता हूँ। यस, आपको यदि लगता है कि आप उस ओपिनियन के हैं तो आप रहो, मैं उन ओपिनियन वाले में से हूँ कि प्रिपेयर रहो। एट्थ को वर्स्ट केस में यदि आपका पोस्टपोन हो गया, फिर आप तैयारी तो नहीं छोड़ सकते हो ना, आप हमेशा लगे रहो। देखो कुछ लोग का दर्द मैं समझ सकता हूँ, कुछ ऐसे कैंडिडेट हैं जो 2019 वाले में इंटरव्यू दिए, उसमें से अभी कुछ लोग का इंतजार है कि रिजल्ट हमारा आ जाएगा, कुछ लोग जो रिजर्व लिस्ट वाले भी वेट कर रहे हैं और ईडब्ल्यूएस वाले भी वेट कर रहे हैं। अब उसमें से वो जो है 2020 में उनका नहीं हुआ, या कुछ 2020 में हो गए उनका भी फिजिकल मेडिकल नहीं हुआ, 2021 में फिर प्रिपरेशन कर रहे हैं, सीरियस रूप से कर रहे हैं। और ऐसे भी लोग हैं जिनका अटेम्प्ट खत्म हो गया। ए लॉट ऑफ कैंडिडेट्स हैं जो अलग-अलग तरीके से समस्याओं से जूझ रहे हैं, लेकिन एक ऑर्गेनाइजेशन के तौर पर यूपीएससी को आपके स्मॉल स्मॉल प्रॉब्लम से कोई फर्क नहीं पड़ता है। और आप इस बात के में मत रहो कि जब 2021 का, का एग्जाम तभी होगा जब रिजल्ट 2020 का आ जाएगा, नहीं, ये आपका 2019 वाले में ऑलरेडी आपका कर दिया है कि 19 का रिजल्ट नहीं आया और 2020 में कर दिया गया। तो इस बात से भी ये नहीं रहो कि पहले तो ये सारा प्रोसेस हो जाएगा तभी होगा, ये आपको नहीं करना। देखो अब जो भी टू मंथ्स बचे हुए हैं, मैं ये मान के चल रहा हूँ कि ये वीडियो जो है उन लोगों के लिए है जो सीरियस हैं, जो ऑलमोस्ट सिलेबस अपना कंप्लीट कर चुके हैं, जो सिलेबस कंप्लीट कर चुके हैं, थोड़ा बहुत रहा। देखो हंड्रेड परसेंट कभी भी प्रिपरेशन नहीं होती है, कुछ ना कुछ आपका हमेशा छूट जाता है, चाहे वो एक्सपीरियंस प्लेयर हो या हर एग्जाम में होता है कि कुछ ना कुछ पीछे छूट जाता है कि थोड़ा सा और थोड़ा सा और कर लेते, लेकिन हमें कोई दिक्कत नहीं है, हम जितना प्रिपेयर हैं उतना में ही हमें जाना है, जितना हमने कर रखा है उतना में ही हमें करना है। ये कोई दिक्कत नहीं है कि कितने हमने किए हैं और कितने छोड़े हैं, जितना भी किए हो उसी को प्रॉपर करो। आपको हंड्रेड परसेंट तो आज भी नहीं आता है ना। हाँ, बेसिक सब्जेक्ट्स जो है, कोर सब्जेक्ट्स जो है, कोर सब्जेक्ट्स उसको पक्का ये करो। जैसे देखो आ, मैंने हिस्ट्री का डिस्कस कर दिया है आपका पूरा जो टेन इयर्स का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, साइंस का कर दिया है, पॉलिटी का स्टार्ट हो चुका है आज से आपका पॉलिटी का, तो जल्दी पॉलिटी का ही कर दूंगा। उसके बाद पॉलिटी के बाद फिर ज्योग्राफी और इकोनॉमी इकोनॉमिक्स, और फिर उसके बाद देखो जो आपका आ, ये है क्वांट एंड एप्टीट्यूड है, तो क्वांट एंड एप्टीट्यूड में आपका वो 2012 से लेकर के 2019 तक किया हुआ है, 2000 उसमें ट्वेंटी वाला ठीक है, और 2011 ये आ, मैं कर दूंगा, 2020 एटलीस्ट ये कर दूंगा। तो जितना जल्दी हो सकता है मैं इन चीज़ों को भी कंप्लीट ये करवा दूंगा। अब बाकी आपका अभी क्या आप टारगेट होना चाहिए, क्वेश्चन का प्रैक्टिस, जितना अधिक से अधिक क्वेश्चन का प्रैक्टिस करो। देखो नॉर्मली आपके पास मैं एक प्रोग्राम स्टार्ट कर रहा हूँ, स्टार्ट करूंगा जल्दी ही, आप लोग यदि विलिंग हो गए। देखो हमने टारगेट थर्टी डेज वाला बताया था, टारगेट थर्टी डेज, ठीक है। तो टारगेट थर्टी डेज में लास्ट टाइम हमने कुछ चीज़ों को कराया, वो ओपन था, ऑल के लिए था। इस बार जो है दो टाइप का होगा, उसमें एक जो होगा ओपन होगा, ओपन टू ऑल, ठीक है, ओपन टू ऑल, उसमें हम आ, सारी चीज़ों को चीज़ों को एक थोड़ा सा कम हम इसमें प्रोवाइड करेंगे, और एक होगा उसमें पेड होगा। पेड में हम टोटल जो है करीब 2500 क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। वो क्वेश्चन आपको पहले एमसीक्यू में वो सारे मिला करके करंट अफेयर्स, ठीक है, करंट अफेयर्स, आपके कोर ट्रेडिशनल सब्जेक्ट्स और क्वांट, ये मिला करके जो आपको मिनिमम 2500 क्वेश्चंस आपको क्वेश्चंस दिए जाएंगे, उसके सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। आपसे आशा पहले की जाएगी कि यस आप क्वेश्चन को लें और उसको प्रैक्टिस करें। तो ये हम कोशिश करेंगे आइदर देखो ट्वेंटी फिफ्थ से या तो twenty fifth of this month, twenty fifth June या फिर फर्स्ट जुलाई, जो दो दो डेट में से कोई भी डेट में आ, हम चाहेंगे आप लोग की विलिंगनेस, आप लोग विलिंगनेस शो करो, आ, तो हम इसमें ट्वेंटी फाइव हंड्रेड क्वेश्चंस आपके पेपर वन वाले में पार्ट में हम प्रोवाइड कराएंगे। तो ये वाला पेड वाला में ट्वेंटी फाइव हंड्रेड क्वेश्चन होगा, और जो आपके ओपन होंगे, ओपन टू ऑल, जिसमें कोई चार्ज नहीं लगेगा, वो सबके लिए होंगे। तो ये ऐसा नहीं है कि वो सेपरेट टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड, इसी में से कुछ क्वेश्चंस जो होंगे तो हम इसमें से कोशिश करेंगे कि ऑलमोस्ट जो वन थाउजेंड क्वेश्चन के करीब है हम वो ओपन में डालें, ठीक है। ऑलमोस्ट वन थाउजेंड क्वेश्चन जो है ओपन में, यानी कि जो पेड वाले होंगे उनको फिफ्टीन हंड्रेड क्वेश्चंस एक्स्ट्रा मिलेंगे, और उसमें पेपर टू में भी कुछ चीज़ें इन्हें एक्स्ट्रा मिलेगी। तो इसका जो भी होगा इसमें हम यही कहेंगे कि यस कुछ पे करना होगा तो उसमें आप सीरियस कैंडिडेट ही करो कि जिनको लगता है कि यस हमको थोड़ा सा पूछ, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड क्वेश्चंस काफ़ी होते हैं और मैं वो अच्छे क्वेश्चंस दूंगा जिसमें कि काफ़ी चांसेस रहेंगे कि बहुत सारे क्वेश्चन डायरेक्टली तो सारे क्वेश्चन बहुत मुश्किल होता है, कुछ क्वेश्चंस आपको डायरेक्टली भी मिलेंगे, लेकिन इनडायरेक्टली इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन, यदि ये ट्वेंटी फाइव हंड्रेड क्वेश्चंस जो भी होंगे उसको कर लोगे तो मैं समझता हूं कि आपका बहुत एडवांटेज होगा। जितना आप नॉर्मल करने के कंडीशन में हो, पंद्रह क्वेश्चन तो कम से कम एक्स्ट्रा करोगे और वही आपका गेम चेंजर होता है। ऐसा कोई नहीं है कि जीरो पर तो नहीं हो ना, सीरियस कैंडिडेट कोई भी जीरो पे नहीं हो। आप जो भी सीरियस कैंडिडेट हैं वो एटलीस्ट आप डिजर्व करते हैं अच्छा खासा। तो ये आप लोग की विलिंगनेस होगी। देखो ये वाला जो ओपन वाला है वो तो मैं आपकी विलिंगनेस हो या ना हो वो तो मैं चलाऊंगा ही कि वन थाउजेंड करीब क्वेश्चन मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा और वो रेगुलर बेसिस पे आपका चलेगा। जो विलिंगनेस प्रॉपर शो करेंगे तो हम इसमें से पंद्रह सौ एक्स्ट्रा यानी टोटल ट्वेंटी फाइव हंड्रेड questions आपके होंगे और पेपर टू में भी कुछ और चीजें होंगी। अब देखो जो खुद से ही कर रहे हो या लेवल पे वहाँ तक पहुँचे हुए हो। और हाँ, उसमें से वो कैंडिडेट जो हमारे कुछ कोर्सेस को सब्सक्राइब किए हुए हैं या कुछ कैंडिडेट जो हमसे पुराने बिलोंग किए हुए हैं, उन्हें डिस्काउंट मिलेगा, उन्हें डिस्काउंट रेट पे वो दिया जाएगा, ठीक है। तो अभी आपका टारगेट होना चाहिए कि टोटल, जैसे आप ज्वाइन करो या ना करो, जैसे मैंने बोला 2500 क्वेश्चन सब प्रोवाइड कराएँगे यदि पेड वाले में है, और अदरवाइज ओपन है करीब करीब 1000 क्वेश्चन हम प्रोवाइड कराएँगे। ये आपका, ये अब मान के चलो इन, इसमें से किसी को भी आप सब्सक्राइब नहीं करते हो, इन the sense ये ओपन है फिर भी आप इसको सपोज ज्वाइन नहीं करते हो, लेकिन फिर भी आपके टा, पास टारगेट होना चाहिए कि अभी दो महीने हैं तो कोशिश ये करो कि तीन से पाँच हजार क्वेश्चन के आसपास जो है three to five thousand question आप ये करो। अब फाइव थाउजेंड जब करोगे तो हर क्वेश्चन डिटेल नहीं, थ्री थाउजेंड करते हो तो उसमें से देखो बहुत सारे क्वेश्चन जो होते हैं रिपीटेड नेचर के होते हैं। इन यूनिक क्वेश्चन ये थ्री थाउजेंड भी आप करते हो तो बहुत होता है। तो थ्री थाउजेंड के आसपास क्वेश्चन पेपर टू में, पेपर टू में आपका क्या है कि जिस अनुसार आपका है ये आपको डिसाइड करना है, आपको पता करना है, आपको अपना पता है कि हमारा पेपर वन स्ट्रॉन्ग है या पेपर टू स्ट्रॉन्ग है। पेपर वन यदि आपका स्ट्रॉन्ग है तो आपको पेपर टू पे अधिक फोकस करना है, दोनों स्ट्रॉन्ग है तो आपको दोनों में प्रैक्टिस एक्स्ट्रा करने की जरूरत है। इस समय जो है प्रैक्टिस ही आपको मेन ये मायने रखता है। प्रैक्टिस जितना अधिक से अधिक करो पेपर वन में क्वेश्चन का एमसीक्यू का रेगुलर। अब देखो कंसेप्ट बिल्डअप का इस समय उस ढंग से नहीं है कि स्पेशल कंसेप्ट बिल्डअप कर रहे हो, क्वेश्चन के थ्रू ही कंसेप्ट बिल्डअप करो कि देखो कोई भी क्वेश्चन आया, मान के चलो ये आया फॉर एग्जांपल कि लोकसभा के स्पीकर हैं, तो लोकसभा के स्पीकर जो हैं वो वोट करेंगे या नहीं करेंगे, कोई भी बिल आया उस पर लोकसभा के स्पीकर करेंगे या नहीं। अब इसमें है कि yes in the first instance he or she will not vote, but in the second instance वो करेंगे। तो अब देखो फिर उसके बाद लोकसभा के स्पीकर, तो उसके बाद ये देख लो कि अच्छे लोकसभा स्पीकर का क्या पावर है, या फिर वो देख लो कि लोकसभा स्पीकर जो है इससे रिलेटेड ही आता है कि यदि उन्हें रेजिग्नेशन देना होता है तो किनको देंगे। लोकसभा स्पीकर का क्या स्पेशल पावर है, मनी बिल को वो सर्टिफाई करेंगे, फाइनल अथॉरिटी उनके पास है। फिर उसके बाद ज्वाइंट जो आपके पार्लियामेंट के ज्वाइंट सीटिंग होगी तो उसमें से वो प्रिजाइडिंग ऑफिसर होंगे। तो कुछ कुछ चीजें इस ढंग से अब करना है कि क्वेश्चन आया, यस, अब देखो मान के चलो कि सेट कोई सेल्व कर रहे हो तो सौ क्वेश्चन का सेट है, सौ क्वेश्चन का जो प्रिपेयर्ड माइंड है उन्हें मैं समझता हूं कि इसमें से तीस क्वेश्चन जो है उसको देखने की जरूरत नहीं है। तीस क्वेश्चन आप प्रॉपर तरीका से एग्जैक्ट जानते हो कि उसमें रेफर करने की जरूरत नहीं है।
जो इसमें से मेन नेक्स्ट तीस चालीस, तीस से चालीस क्वेश्चन है उसमें आपको थोड़ा सा दिमाग लगाओगे तो बुक की जरूरत नहीं है, पीछे ये कनेक्ट द डॉट करोगे तो आपको पता चल जाएगा। थर्टी क्वेश्चंस जो है उसमें से कुछ चीजों को आपको कंसल्ट करना पड़ेगा। तो ये कोशिश करना है कि एक नोटबुक रखो और जितने क्वेश्चन को प्रैक्टिस कर रहे हो, इसमें दो टाइप के कैंडिडेट हो सकते हैं। एक तो सब्जेक्ट वाइज करने की आदत उनकी होती है, तो आइदर एक नोटबुक में ही पार्ट बना लो, yes one subject, two subject, three subject, या फिर सेट वाइज कर लो कि अच्छा आज हमने ये सेट स्टार्ट किया है तो इस सेट का हम एक जगह ही लिख लिए कि इसमें से ten question, twenty question, thirty question, fifty question जो भी हमारा प्रॉब्लम हुआ था इससे रिलेटेड एक दो चीजें हम उसको कर लें। तो ये टाइप का करो और उसको जो कर रहे हो उसको रेगुलर रिवीजन भी फिर से करते जाओ। तो जैसे आज मान के चलो कि आज आपने हंड्रेड क्वेश्चन किया, तो हंड्रेड क्वेश्चन किया, उसमें थर्टी क्वेश्चन में प्रॉब्लम आपको हुआ, नेक्स्ट डे करते हो फिर प्रॉब्लम हुआ, तो अब ये जो पहले दिन का थर्टी क्वेश्चंस का है उसका एक बार ओवरव्यू ले लो। ऐसे करते करते जो ग्रेजुअली होगा कुछ चीजें होंगी जो आप बीस बार तीस बार रिवीजन हो जाएगा इस दो महीने में। ये सारी चीजें करना, मैं समझ रहा हूं कि जितना बोलना आसान है उतना करना डिफिकल्ट नहीं, लेकिन ये मैं मान के चल रहा हूं ना कि आप ऑलरेडी सिलेबस का आ, समाप्त अपना कर चुके हो, syllabus at least one time go through हो, या फिर इसमें से आप बहुत लोग हो जो ऑलरेडी 2020 में क्वालिफाई कर गए हो रिटर्न, या 2019 में का रिजल्ट आपका अवेटेड है, रिजल्ट का इंतजार कर रहे हो, या 2019 में आपने इंटरव्यू दिया लेकिन फाइनल रूप से आपको जो भी है नहीं सफलता मिली, या जो भी है स्टिल आप वेट कर रहे हो, या जिनको ऑलरेडी था कि चलो एनी how मैंने दिया, या फिर 2020 में व्हाटसोएवर कंडीशन में आप रहे, तो अब ये करो पेपर वन और टू। और देखो रियल टाइम में टेस्ट लिखना जरूरी है। यदि आपको लगता है कि हमें अभी उस लेवल पे हम नहीं पहुंचे तो रियल टाइम में टेस्ट लिखो आपको, ताकि पता तो चले कि हम कितने लेवल में हैं। और देखो मार्क्स से नहीं घबराना, हर टेस्ट का अलग-अलग होता है जो टेस्ट। अब मैं जो टेस्ट कंडक्ट करवा रहा हूं मैं उसके बारे में बता सकता हूं कि यस आपने टेस्ट लिखा है, आपका क्या परफॉर्मेंस है, रेगुलर रूप से परफॉर्मेंस रख रहे हो, तो मैं अपने बारे में बता सकता हूं अपने टेस्ट के बारे में। टेस्ट में जो स्कोर होता है वो क्वेश्चन पर भी डिपेंड करता है ना, क्योंकि यदि क्वेश्चन बहुत टफ दिया जाए तो आपके कम स्कोर होंगे, क्वेश्चन बहुत ईजी दिया जाए तो आपके ज़्यादा स्कोर होंगे। तो आप दोनों पेपर में को जहां प्रॉब्लम है उस चीज को और मन में बैठा लो, मन में गांठ बांध दो जो सीरियस कैंडिडेट हैं, यस जो सेकंड ओपिनियन वाले हैं वो अपना ये करते रहें, प्रोक्रेस्टिनेशन करते रहें कि यस नहीं होगा नहीं होगा, वो फ्री हैं, मैं उनको, लेकिन जो सीरियस कैंडिडेट हो, जो जुड़े हुए हो हमसे, जिन्हें लगता है कि यस हम करेंगे और हमसे थोड़ी सी मिस्टेक हुई जिसके कारण हम पीछे के अटेम्प्ट में बहुत अच्छा नहीं कर पाए, या इनफैक्ट 2020 में आप क्वालिफाई हो रिटेन, फिर भी आपको फोकस ये अपना बरकरार रखना है, ठीक है। तो जो भी है टेस्ट वगैरह लिखो, फीडबैक रेगुलर रूप से लो, चाहे अपने दोस्त से लो, फ्रेंड से लो, सीनियर से लो या कहीं से भी लो। किसी को भी कुछ भी इशू है तो वो आप इस WhatsApp number eight five two seven one four six four nine eight या फिर इस टेलीग्राम नंबर पे संपर्क कर सकते हो। और जिन्हें टेस्ट देना है वो आप इन दोनों नंबर पे भी संपर्क कर सकते हो या फिर Ken Studies पे जाकर के टेस्ट दे सकते हो। मैं यही कहूँगा कि आप टेस्ट को लिखो और अपना टारगेट रखो कि हम एट्थ को ही एग्जाम दे रहे हैं। वर्स्ट केस में यदि बढ़ गया तो आप कुछ नहीं कर सकते हो, फर्दर आपको कंटिन्यू करना है। लेकिन यदि हो जाता है, अब उसके बाद जो प्रिपेयर्ड नहीं है उनके लिए बहुत बुरी स्थिति होगी, ठीक है। तो अपना प्रिपेयर रखो और जो मैं प्रोग्राम स्टार्ट करने वाला हूँ उससे रिलेटेड जो भी कुछ भी क्वेश्चंस क्यूरी है तो आप हमें मैसेज करना। आप लोग की विलिंगनेस पे डिपेंड करती है। तो मैंने अदरवाइज बोला ओपन वाला तो मैं चलाऊंगा ही, लेकिन जो पेड वाला होगा, जो एक्स्ट्रा जिसमें सब्सटेंसेस हम जो स्टफ्स प्रोवाइड कराएंगे, जो क्वेश्चंस प्रोवाइड कराएंगे, तो वो आप लोग के विलिंगनेस पे होगा। Okay, thank you.